हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए एक बहुत ही प्यारी सी कविता पढ़ेंगे हम, जिसका नाम है मीठी वाणी। तो बच्चों, ये कविता पक्षियों के संबंध में है। आप जानते हो पक्षियों में कौन मीठी वाणी बोलता है? कोयल, ये आप जानते हैं। उसी के संबंध में ये कविता है। लेकिन उससे पहले इस पाठ में आए कठिन शब्द जान लेते हैं। वे कठिन शब्द हैं बंसी, मधुर, बोरियाँ, बंद और मीठी। तो बच्चों, इन शब्दों का उच्चारण कीजिए और इसके लेखन का अभ्यास कार्य कीजिए। हम अपनी कविता की ओर बढ़ते हैं। तो कविता हमारी यूँ शुरू होती है, मीठी मीठी धुन में काली कोयल उठी, बच्चों के मन में मधुर बंसी बज उठी। बंसी यानी कि बांसुरी। अर्थात जब मीठा मीठा गाने लगी कोयल तो छोटे छोटे बच्चों के मन में ऐसा लगा बांसुरी बजने लग गई, इतना मधुर गाती है कोयल। जब जाड़ा कम हो जाता है, सूरज थोड़ा गर्माता है, जो पंचम सुर में गाती है वो कोयल कहलाती है। जब जाड़ा यानी कि थोड़ी सर्दी कम हो जाती है और सूरज थोड़ा गर्मी कम देता है, तब क्या होता है? तब सूरज की गर्मी से हटकर कोयल अपने सुरीले सुर में गाती है और वो कौन होती है? वो कोयल होती है। आमों में जब बोरियाँ पड़ती, बोरियाँ यानी कि उसमें छोटे छोटे फूल से आ जाते हैं, किसमें? आमों में, उसके बाद फल आते हैं। कोयल आप खिंची चली आती, आमों की डाली पर फिरती, कूक कूक कर मिश्री घोलती। मिश्री यानी कि मिठास। जब आमों के पेड़ों पर बोरियाँ आती हैं तो कोयल अपने आप को संभाल नहीं पाती और वो उन डालों पर आती है और मधुर मधुर गीत गाकर सबको मोहित कर देती है। समा सुहाना बंध जाता है। समा यानी कि वातावरण, सारा वातावरण उसके मधुर गीत से, उसकी मीठी आवाज से सुहाना हो जाता है। हृदय आनंदित हो जाता है, तुम्हें देखने को मन व्याकुल हो जाता है। व्याकुल यानी कि बेचैन। तो किसे देखने को बेचैन हो जाता है? कोयल दिखती नहीं है, छुप जाती है, लेकिन उसके कू कू की आवाज से सब उसकी ओर खिंचे चले आते हैं और उसे देखना चाहते हैं, जो बड़ी मुश्किल से दिखती है। कहीं छिपी हो कोयल रानी, किससे पाई मीठी वाणी। वाणी यानी कि बोली। तो कहाँ छिपी हो कोयल रानी, किससे पाई मीठी वाणी, अपना राज मुझे बताओ, मैं भी चाहूँ इसे अपनानी। तो बच्चा कह रहा है कि हे कोयल रानी, तुमने ये मीठी मीठी वाणी किससे पाई है, मुझे भी अपना राज बता दो, मैं भी इस राज को अपनाकर ऐसी ही मीठी वाणी को अपनाना चाहता हूँ। यानी कि हर बच्चा चाहता है मधुर मिठास बोलना, क्योंकि आपकी वाणी में मधुरता है तो सब आपकी ओर आकर्षित होंगे, जैसे कोयल की ओर होते हैं। यानी कि हमारी वाणी में इतनी ताकत है, अगर इसमें हम मधुरता मिश्री घोले तो सब आपके हो जाएँगे।
तो बच्चों, इस बात पर आप भी गौर कीजिए, आपकी वाणी में मधुरता का होना बेहद ज़रूरी है ताकि आपके जीवन में मित्रों की संख्या बढ़ती रहे। उम्मीद करती हूँ ये कविता आपको पसंद आई होगी। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।